हेलो बच्चों, आज हमारा क्वेश्चन है the area of rhombus is 240 metre centimetre square and one of the diagonal is 16 centimetre, find the other diagonal. भाई एक rhombus क्या होता है हमारा, ये हमारा rhombus हो, rhombus की क्या होती है, फोर साइड इक्वल होती है, ठीक है। ये हमारा डायगोनल्स होते हैं। rhombus की हमारी क्या होती है, चारों साइड हमारी क्या होती है, इक्वल होती है। ये स्क्वायर की होती है, लेकिन स्क्वायर के यहाँ पे क्या बनता है, 90 बनता है, इस rhombus के यहाँ पे 90 बनता है, ठीक है, जहाँ पे diagonal क्या आता है, इंटरसेक्ट करते हैं। अब हमारे पास ए बी सी डी हमारे पास क्या है, rhombus है। <coughs> एरिया ऑफ द rhombus, पहले हमें क्या होता है, area of rhombus, area of the rhombus हमारा क्या होता है, one upon two into D one, D one one diagonal, ये diagonal होते हैं। कितने diagonal, एक diagonal ये है, एक है, D one one equal to D two होता है, ठीक है। Diagonal one into diagonal two, ये इसको हम diagonal बोलते हैं, वन ये diagonal टू, या वन या टू, किसी को आप वन ले लो, किसी को टू ले लो। एरिया ऑलरेडी दे रखा, कितना दे रखा, टू फोर्टी cm sq दे रखा, भाई two forty cm sq ऑलरेडी दे रखा। वन अपॉइंट टू, एक diagonal भी हमें दे रखा, कितना दे रखा, सिक्सटीन सेंटीमीटर, कितना दे रखा, सिक्सटीन सेंटीमीटर। मुझे diagonal टू निकालना है भाई, इसको आप काट सकते हैं, यहाँ कितना हो जाएगा, एट, तो two forty cm sq equal to कितना हो जाएगा, eight centimetre into diagonal two. मुझे diagonal टू ही निकालना है, तो diagonal टू निकालने के लिए एट कहाँ जाएगा, डिवाइड में आ जाएगा। Two forty cm sq upon क्या हो जाएगा, eight centimetre. Diagonal two equal to, देखो सेंटीमीटर से सेंटीमीटर कट जाएगा, एक बचेगा, दो था सेंटीमीटर टू सेंटीमीटर स्क्वायर था तो एक कट गया। अब देखो एट थ्री जब कितना हो जाएगा, ट्वेंटी फोर, ये जीरो यहाँ, तो कितना आ गया हमारा, थर्टी सेंटीमीटर। Diagonal टू हमारा कितना आ गया, थर्टी सेंटीमीटर आ गया। ओके।